पिछले दिनों देश के सात विधानसभा और तीन लोकसभा सीट पर मतदान हुए, जिसका मतगणना चल रहा है और रिजल्ट करीब करीब सामने आ चुका है। रिजल्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के दो लोकसभा सीट अर्थात रामपुर और आजमगढ़ सीट पे बीजेपी बाजी मारती हुई दिख रही है। जहां रामपुर सीट पर बीजेपी ने जीत दर्ज कर लिया है, वहीं आजमगढ़ सीट पर बीजेपी उम्मीदवार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ लगभग डेढ़ हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं रामपुर सीट से बीजेपी उम्मीदवार लोधी जीत दर्ज कर चुके हैं। हालांकि अभी सपा उम्मीदवार इस बात को मानने को तैयार नहीं हैं और वो शायद वहां पे रिकाउंटिंग की मांग कर रहे हैं। वहीं पंजाब में आम आदमी पार्टी को तगड़ा झटका लगा है और संगरूर लोकसभा सीट से अकाली दल उम्मीदवार सिमरनजीत सिंह मान चुनाव जीत गए हैं, जबकि आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार चुनाव हार गए हैं। इतना ही नहीं, ये वही सीट है जहां से मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान लोकसभा के सदस्य थे और उनका ये ग्रामीण क्षेत्र माना जा रहा है, जहां पे उनके गांव के पोलिंग बूथ पर भी आम आदमी पार्टी हार चुकी है। ऐसे में साफ है कि पंजाब में आम आदमी पार्टी का सिक्का ढलता हुआ दिख रहा है और केजरीवाल का जो कहा जा रहा था दिल्ली मॉडल, उसे पंजाब की जनता ने नकार दिया है। जबकि दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने राजेंद्र नगर सीट पर जीत दर्ज कर ली है। वहीं त्रिपुरा में मुख्यमंत्री मानिक भी जीत चुके हैं। कुल मिलाकर सबकी निगाहें उत्तर प्रदेश के रामपुर और आजमगढ़ पर थी, जो कि बड़ी खबर है। सपा का वर्षों का गढ़ माने जाने वाला रामपुर और आजमगढ़ सीट अब बीजेपी के झोली में जा चुकी है। ऐसे में स्पष्ट है कि योगी आदित्यनाथ के कार्यों से यूपी की जनता बिल्कुल संतुष्ट है, क्योंकि ये वो सीट है जहां बीजेपी कभी भी नहीं जीती थी। जी हां, बने रहिए Mobile News 24 के साथ। ऐसे तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।